अपने सैक्डू लोगों को गुटका खाते देखा होगा लेकिन इस गुटका मैन के आगे बड़े-बड़े पानी भरते ही गुटका मैन एक दिन में इतना गुटका खाता है कि उसकी बीवी है परेशांग इस शक्स को देखकर गुटका कमपनिया भी है है राण बड़ी-बड़ी कमपनियों के आने लगे हैं ओफर हाँ जोण कर कह रही हैं सरकार हमारे ब्रैंड अमबस्डर बन जाओ गुटका मैन के घर के आगे गुटका कमपनियों की लगने लगी है लाई सब ही कह रही है नाथ हमारे कॉंट्रेक्ट पर करदोस साइन भाई के आगे नशामुक्ती केंद्रों ने भी जोन लिये हाँ कह रही हैं हम भी नहीं छुड़ा सकते गुठके से आपका साथ वो गुठके का दस बैकेट एक साथ फालता है फिर उसमें हलका सा केसर डालता है जुबा पर डेली को लेकर धीरे-धीरे मुठ चलाता है आसपास के लोगों को अपने गुठके की ताकत दिखाता है मुठ से बिन बोले लोगों पर जादू चलाता है केसर का खुश्मू फैलाता है यूद तो वो किसी से बात नहीं करता है लेकिन जब भी बोलता है हवा में केसर घोलता है वो 24 घंटे जुबा केसरी बोलता है गौर्ड से देखे इस आदमी को ये वही आदमी है जिससे देखकर गुठका कमपनियां भी अब सोच रही है कि आखिर हमने बड़े-बड़े लोगों को क्यों मोटे पैसे देकर प्रिचार करने के लिए रखा है जबकि अलीगड का ये नाया भीरा तो सबसे अलग है इस आदमी के नाम दर्ज है गुठका खाने का रिकॉर्ड इतना गुठका आपने ना किसी आदमी को खाते हुए देखा होगा ना ही सुना होगा लेकिन आज हम जिस गुठका मैन की बात करने जा रहे है उसकी सच्चाई जानकर आप न सिर्फ हैरान हो जाएंगे बलकि अपने दातों तले उंगली भी दवा लेंगी आप बस यही सोचते रह जाएंगे कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है इस गुठका मैन के नाम कौन सा रिकॉर्ड दज है जिसे आज सक कोई तोड़ नहीं पाया वो भी आगे बताएंगे लेकिन सबसे पहले इस गुठका मैन के बारे में जान लीजी दिन बर में गुठके का 200 पैकेट फारने वाला ये आदमी अलीगण का रहने वाला है इस गुठका मैन की छोले भटूरे की दुकान है जहां पर इससे देखने के लिए भीर लगती है ये गुठका मैन ऐसे ही नहीं है इसकी जिन्दगी के शायद ही कोई ऐसे पल होते होंगे जिसमें ये गुठका ना खाता हो सोते, जाकते, उठते, रोते, गाते हर वाक्त ही ये गुठका अपने मुँ में रखता है परिसित या कैसे भी हूँ भाई के मुँ में हमेशा दस गुठका होता ही है अपनी जिन्दिगे में इन्हों ने इतना गुठका खा लिया है कि इनके मुँ ने ही गुठके का आकार ले लिया है इनके गलफडे भी कहते हैं साहब आपने तो हमको बदल कर रख दिया गुठका खाने की वज़स से गाल दोनों तरफ से फैल गया है एक बार को देखने में तो लगता है जैसे मानो कोई बीमारी हो गई हो लेकिन आज सक इसे कोई बीमारी नहीं हुई है और यह शौक से 15 सालों से गुठका चबा रहा है छोले भटूरे की दुकान पर अब तो खाने वालों के कम गुठका वाले इस भाई को देखने के लिए लोगों की भीर लगने लगी है लोग हैरान है कि कोई आदमी कैसे एक बार में 10 से 15 गुठके खा सकता है इस आदमी के दावे के मुताबि जब ये सो रहा होता है तब भी इसके मुँ में 10 गुठके होते हैं जब खाना खा रहा होता है तब भी इसके मुँ में 10 गुठके होते हैं यानि इसकी जिंदगी का हर एक चान गुठके से भरा हुआ है गुटके के इस लज से यू तो भाई भी परिशान है लेकिन वा कुछ नहीं कर पा रहा है वहीं जादा गुटका खाने की आदत से इसके घरवाले बुरी तरह परिशान है बताया गया कि कई बार नशामुक्ती केंद्र पर भी भाई गुटके किलत को छुलवाने के लिए गया लेकिन वहां भी बात नहीं बरी भाई के आगे नशामुक्ती केंद्र ने भी हाद जोल लिए कि भाईया हम आपको ठीक नहीं कर सकती दावा किया जाता है कि पूरे दिन में यह तकरीबां 200 गुटके खाता है जिसकी कीमत तकरीबां 2000 होती है इस लिहाज से देखें तो यह पूरे एक महीने में 60,000 का गुटका ही खा जाता है अलिगण का यह गुटका मैन पूरे देश में सबसे ज़्यादा गुटका खाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर चुका है हाला कि इस भाई ने कई बार गुटका खाने की लट को छोड़ने की भी कोशिश की लेकिन गुटका और भाई का साथ शोली दामन का हो गया है वैसा इस गुटका मैन के बारे में आप क्या कहना चाहेंगी कमेंट करके जरूर बताएं